Hanuman स्वयं भगवान शिव का रूप थे, जिनके अंदर रावण से भी कई अधिक शक्ति थी। वे स्वयं रावण का वध करने में सक्षम थे, लेकिन उन्हें इसकी आज्ञा नहीं थी। रावण का अंत भगवान श्री राम के हाथों निश्चित था, लेकिन Hanuman ने भी रावण को अपनी शक्ति का भलीभांति परिचय दे दिया था। जब भगवान श्री राम ने Hanuman को वानर दल के साथ माता सीता की खोज में भेजा था, तब Hanuman ने ही उनका अशोक वाटिका में पता लगाया था। माता सीता से मिलने के पश्चात Hanuman का रावण के कई महान योद्धाओं तथा पुत्रों से युद्ध हुआ था। जब रावण पुत्र मेघनाथ के द्वारा Hanuman को ब्रह्मास्त्र की शक्ति में बंदी बनाकर उसके दरबार में लाया गया, तब वहां उनका बहुत उपहास किया गया। Hanuman ने संयम रखकर रावण को समझाने की बहुत चेष्टा की, लेकिन रावण ने उनकी पूंछ में आग लगवा दी। इसके पश्चात Hanuman ने लंका नगरी का अत्यधिक नुकसान किया। उन्होंने लंका के कई शस्त्रागारों, सुरक्षा परकोटों, दीवारों, भवन इत्यादि आग के हवाले कर दिए। इससे लंका नगरी को अत्यधिक नुकसान हुआ था, जिसमें कई मंत्रियों इत्यादि के महल तक जलकर खाक हो गए थे। इसके तुरंत बाद रावण ने राज दरबार में मंत्रणा बुलाई, जिसमें उनके नाना, भाई बंधु, पुत्र, मंत्री, सुरक्षा प्रमुख, सेनापति उपस्थित थे। Hanuman के द्वारा किए गए नुकसान तथा लंका की सुरक्षा के बारे में चिंता व्यक्त की गई तथा अब उन्हें ज्ञात हो चुका था कि वह दिन दूर नहीं कि शत्रु सेना का आक्रमण हो सकता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए लंका के पुनर्निर्माण की जल्द से जल्द आवश्यकता थी, क्योंकि सुरक्षा की कई दीवारें Hanuman के द्वारा ध्वस्त कर दी गई थी। यदि उस समय लंका पर कोई आक्रमण कर देता तो उनकी हार निश्चित थी। इसलिए रावण ने महान शिल्पकार तथा निर्माता विश्वकर्मा जी को बुलावा भेजा। उन्होंने विश्वकर्मा को लंका का पहले जैसा निर्माण करने को कहा तथा इसके लिए अपने ससुर तथा मंदोदरी के पिता दानवराज मय की सहायता ली। मय दानवराज थे जिन्होंने विश्वकर्मा जी को लंका में कहा क्या निर्माण कार्य करना है, इसमें मार्गदर्शन किया था। इसमें रावण के राजकोष का बहुत धन लगा था, तब जाकर लंका का पुनः वैसा निर्माण हो सका था।